हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज से हम Padarth Vigyan चालू करने वाले हैं और कुछ ही दिनों के अंदर मैं Padarth Vigyan पूरी पढ़ा दूंगा आपको। दोस्तों, बहुत सारे स्टूडेंट्स की रिक्वेस्ट आ रही थी मेरे पास कि भैया हमें Padarth Vigyan, अ, BAMS FIRST YEAR के अंदर हमें सबसे हार्ड सब्जेक्ट लगता है, ये हमें समझ में ही नहीं आता है Padarth Vigyan के अंदर है क्या। तो गाइस, जो Padarth Vigyan है वो मैं सि-, बहुत ही सिंपल वे के अंदर पढ़ाने वाला हूँ। मेरी सारी वीडियोस देखने के बाद में आपको जो Padarth Vigyan सब्जेक्ट है वो आपको सबसे इजी सब्जेक्ट लगेगा BAMS FIRST YEAR का। तो दोस्तों, मेरी सारी वीडियोस देखना शुरुआत से लेके आखिरी तक, और मैं क्या-क्या कंसेप्ट्स बताता हूँ, क्या-क्या ट्रिक्स बताता हूँ, उन सारी चीज़ों को नोट डाउन कर लेना। और गाइज, हो सके तो मेरे जो नोट्स हैं उनको भी आप राइट डाउन कर लेना अपने तरीके से, जिस तरीके से आपको समझ में आ रहा हो। और एक डाउट वो मैं अभी क्लियर कर दूँ स्टूडेंट्स का कि ये जो मैं पढ़ाने वाला हूँ वो इंग्लिश के अंदर भी रहने वाला है और हिंदी के अंदर भी रहने वाला है। मीन्स इसका मतलब ये है मैं हिंदी के अंदर भी बताऊंगा और हिंदी इंग्लिश के अंदर भी बताऊंगा, तो आपको घबराने वाली कोई भी बात नहीं है, मैं दोनों लैंग्वेजेस के अंदर पढ़ाने वाला हूँ। तो दोस्तों, समय का ज़्यादा वेस्ट ना करते हुए अब हम अपने टॉपिक पर आ जाते हैं। तो दोस्तों, टॉपिक सबसे पहले शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि मैं जिस वे में Padarth Vigyan पढ़ा रहा हूं उसी वे में आपको Padarth Vigyan पढ़ना है या उसी सीक्वेंस में आपको पढ़ना है। तो दोस्तों, Padarth Vigyan का मतलब सबसे पहली चीज़ है, Padarth Vigyan का मतलब होता क्या है। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स को यही पता नहीं रहता है Padarth Vigyan हम क्यों पढ़ते हैं आयुर्वेद के अंदर। तो सबसे पहले मैं Padarth Vigyan का एक जनरल इंट्रोडक्शन दूंगा, उसके बाद में हम चैप्टर को शुरुआत करेंगे। तो Padarth Vigyan होता क्या है? Padarth Vigyan जैसे कि आप ऐसे समझ सकते हो कि एमबीबीएस के अंदर हम थ्री सब्जेक्ट्स पढ़ते हैं, पढ़ते हैं, एनाटॉमी, फिजियोलॉजी और बायोकेमिस्ट्री। वैसे ही हमको BAMS FIRST YEAR के अंदर फाइव सब्जेक्ट्स पढ़ने होते हैं। लेकिन जो बेस बनाता है, जो सब्जेक्ट जैसे कि मॉडर्न के अंदर जो बेस बनाता है सब्जेक्ट वो है बायोकेमिस्ट्री, और आयुर्वेदा के अंदर जो सब्जेक्ट बेस बनाता है वो है Padarth Vigyan. इसे हम आयुर्वेद का बायोकेमिस्ट्री भी कह सकते हैं एक तरीके से फ्रेंड्स। क्यों हम इसे क्यों कह सकते हैं वो मैं आपको बता दूं कि जो आयुर्वेदा के जो बहुत सारे कंसेप्ट्स हैं, जो कि क्रिया शरीर, रचना शरीर, अष्टांग हृदयम, इन सारी चीज़ों के अंदर आप पढ़ने को मिलेगा वो कंसेप्ट्स आपको, वो सारे कंसेप्ट्स हैं वो Padarth Vigyan से ही लिए गए हैं। जैसे कि पंच महाभूतों के बारे में, या जो कार्य द्रव्य है, कारण द्रव्य है, ये सारे द्रव्य वगैरह, ये सारी चीज़ें Padarth Vigyan के अंदर बताई हुई है, दर्शन वगैरह, ये सारी चीज़ें। तो इस वजह से जो Padarth Vigyan है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट हो जाता है बेस बनाने के लिए आयुर्वेद के अंदर। बहुत सारे स्टूडेंट्स Padarth Vigyan से डरते हैं, पता नहीं क्यों, लेकिन उनको प-, सबसे पहली चीज़ है उनको Padarth Vigyan समझ में ही नहीं आता है कि Padarth Vigyan है क्या।
तो यहाँ पर मैं फ्रेंड्स बिल्कुल जीरो लेवल से शुरुआत करने वाला हूँ Padarth Vigyan की, क्योंकि आपको भी समझ में आएगा अगर मैं बिल्कुल जीरो लेवल से पढ़ाऊँगा Padarth Vigyan तो।
तो गाइस चलिए वीडियो अब शुरू करते हैं। तो सबसे पहला चैप्टर है वो है Ayurveda Nirupana. और दोस्तों एक चीज़ मैं आपको और बता दूं कि जिस सीक्वेंस में मैं पढ़ा रहा हूं आपको उसी सीक्वेंस के अंदर आपको पढ़ना है। तो गाइस चलिए अब वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहला जो यहाँ पर जो टॉपिक है वो है Ayurveda Nirupana. तो Ayurveda Nirupana है क्या वो हम अब देखते हैं। Ayurveda is very ancient life science of India which is being practised for attaining the complete health to achieve the four human pursuits. Human pursuits का मतलब होता है तरीके, लाइक धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष। तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ इतना सा कहा गया है कि आयुर्वेदा है वो बहुत पुरानी एशियंट लाइफ साइंस है और ये जो है वो प्रैक्टिस की जा रही है बहुत बहुत हज़ार सालों से। किसके लिए? कंप्लीट हेल्थ अटेन करने के लिए और चार ह्यूमन के जो साधन है या तरीके हैं उनको पूरा करने के लिए, धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष। और ये सारी चीज़ें हम क्यों करते हैं? मोक्ष प्राप्ति के लिए। मोक्ष को इंग्लिश के अंदर साल्वेशन कहा गया है। तो मोक्ष प्राप्ति करना ही ह्यूमन का अल्टीमेट गोल है। फिर उसके बाद में फ्रेंड्स आपको यहाँ पर पढ़ना है नेक्स्ट टॉपिक, वो है लक्षण ऑफ आयुर्वेद। तो आयु का अर्थ सामान्य रूप से लोग किसको लेते हैं? वय को लेते हैं। वय का मतलब होता है एज, जबकि वास्तविक में आयु का अर्थ वह नहीं होता है। लाइफ का आयु का जो वास्तविक अर्थ है वो जीवन होता है। फिर दोस्तों जो महर्षि चरक थे उन्होंने आयु के संबंध में कहा है, एक श्लोक बताया है उन्होंने महर्षि चरक ने, वो कौन सा श्लोक है वो मैं आपको बताता हूँ। शरीर इंद्रिय सत्व आत्मा संयोगधारी जीवितम नित्यक अनुबंधस्य पर्याय आयुष्य उच्यते। तो इस श्लोक का मतलब क्या है? शरीर, इंद्रिय, मन, मन का मतलब ही सत्व होता है और आत्मा, इनके संयोग से ही आयु बना है। अगर इनका संबंध नहीं रहेगा तो हम उस चीज़ को आयु नहीं कहेंगे। सबसे पहली चीज़ आपको ये क्लियर होनी चाहिए। फिर इसका जो तात्पर्य है वो ये है कि जितने समय तक इनका सहयोग बना रहेगा, जैसे कि मैंने आपको बताया था, उसी को ही आयु कहेंगे। फिर उसके बाद में हमने पढ़ा था कि धारी, जीवितम, नित्यक और अनुबंध, ये सारे आयु के पर्याय हैं। और जो चेतानुवृत्ति है वो एक और पर्याय ये, ये दिया है चरक प्राणी ने। तो इसको भी याद करना जरूरी है फ्रेंड्स, क्योंकि ये भी एक आयु का पर्याय है। तो ये पांच पर्याय याद होने चाहिए आपको, धारी, जीवितम, नित्यक, अनुबंध और चेतानुवृत्ति, ये पांचों पर्याय है आयु के। और शरीर, इंद्रिय, सत्व, आत्मा, इनके सहयोग से ही आयु बना है, या उनके सहयोग को ही हम आयु कहते हैं। फिर बात आती है कि शरीर होता क्या है। तो शरीर का मतलब बॉडी होता है, जो कि पंच महाभूतों से मिलकर बना हुआ होता है। कौन कौन से पंच महाभूत? पृथ्वी, जल, तेज, वायु, आकाश, ये सारे पंच महाभूतों से मिलकर बना हुआ है हमारा शरीर। उसके बाद में जो सेकंड चीज हमने देखी थी वो थी इंद्रिय।
तो दोस्तों जो इंद्रिय होती है वो दो तरीके की होती है। एक तो होती है सेंसरी ऑर्गन्स मीन्स ज्ञान इंद्रिय, और दूसरी होती है मोटर ऑर्गन्स मीन्स कर्म इंद्रिय। और दोस्तों एक चीज़ मैं आपको और बता दूं कि जो मन है उसको भी इंद्रिय कहा गया है, उसका नाम है उद्भेद्य इंद्रिय। जो मन है उसे उद्भेद्य इंद्रिय कहा गया है, वो आगे आ जाएगा, लेकिन यहाँ पर मैंने सिर्फ और सिर्फ एक तरीके से इंफॉर्मेटिव तरीके से मैंने आपको बताया है यहाँ पर कि मन को भी बहुत सी जगह इंद्रिय माना है। फिर उसके बाद में जो ज्ञान इंद्रिय है वो कितनी प्रकार की है? जो ज्ञान इंद्रिय है वो पांच प्रकार की है। सबसे पहली है स्रोत इंद्रिय मीन्स ईयर। फिर जो दूसरी है वो है स्पर्श इंद्रिय मीन्स स्किन। तीसरी है चक्षु इंद्रिय मीन्स आई। चौथी है रस इंद्रिय मीन्स टंग। और पांचवी है ग्रहण इंद्रिय मीन्स नोज। तो यहाँ पर सीधा सा बताया हुआ है जो स्रोत इंद्रिय है उससे हम सुन सकते हैं, स्पर्श इंद्रिय से हम जो सेंसेस हैं, जो टैक्टाइल सेंसेस है, कोई छूता है हमें वो हमें पता लगता है, चक्षु इंद्रियों से हम देख सकते हैं, रस इंद्रियों से हम किसी चीज़ का टेस्ट ले सकते हैं, और ग्रहण इंद्रियों से मतलब हम क्या कर सकते हैं, सूंघ सकते हैं। फिर उसके बाद में जो कर्म इंद्रिय है वो क्या है? कर्म इंद्रियों का सबसे पहला जो मतलब है वो है मोटर ऑर्गन्स। उसके बाद में जो कर्म इंद्रिय है वो पांच प्रकार की है। वो कौन कौन सी है? वाक, पानी, पद, पायु, उपस्था। वाक, वाक मीन्स से आपको सीधा हिंट होना चाहिए स्पीच। वाक मतलब क्या होता है? बोलना, मीन्स स्पीच। पानी, पानी मीन्स क्या होता है? हैंड। पद, पद से तो आपको समझ में आना चाहिए फीट होगा। उसके बाद में पायु है, पायु का मतलब होता है रेक्टम एंड एनस। उसके बाद में जो उपस्था है उसका मतलब होता है जेनाइटल ऑर्गन्स। फिर दोस्तों जो तीसरी चीज़ थी आयु के अंदर वो थी सत्व या माइंड। जो माइंड होता है हमारा वो त्रिगुणों से मिलकर बना हुआ होता है, और जो त्रिगुण होते हैं वो होते हैं सत्व, रज, तम। उसके बाद में जो चौथी चीज़ बताई थी वो थी सोल। जो सोल होती है वो हमारे जो बॉडी है उसके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि वही चेतना बनाए रखती है हमारे शरीर के अंदर। फिर उसके बाद में जो सिनोनिम्स है उसके बारे में भी हम बात कर लेते हैं कि धारी का मतलब क्या होता है। तो जो शरीर को धारण करता है उसी को ही हम धारी कहते हैं। इसका मतलब क्या होता है? वो हमारे शरीर को सड़ने से या गलने से बचाता है। फिर उसके बाद में जीवित, तो ये प्राण को धारण करके रखता है। धारी तो किसको धारण करके रखता है? शरीर को धारण करके रखता है। और जीवित किसको धारण करके रखता है? प्राण को धारण करके रखता है। फिर आयु के रहते हम शरीर को जीवित कहेंगे, सही बात है ये बिल्कुल। उसके बाद में जो तीसरी चीज़ थी, जो तीसरा सिनोनिम्स था वो था नित्यग। तो नित्यग मतलब क्या होता है? आयु प्रतिक्षण जाती रहती है, मतलब आयु
आयु है वो प्रतिक्षण कम होती रहती है। फिर उसके बाद में जो चौथा सिनोनिम था वो था अनुबंध। यहाँ पर बंध का मतलब आपको समझ में आना चाहिए, संबंध होगा। तो आयु का संबंध होना किससे, शरीर से या प्राण से, सदा रहता है आयु का संबंध शरीर से और प्राणों से। फिर उसके बाद में चेतानुवृत्ति। चेतानुवृत्ति का मतलब होता है गर्भ से मरण प्रयत्न चेतना में के रहने के कारण आयु को चेतानुवृत्ति कहते हैं। इसका मतलब ये है कि गर्भ से लेके मरण तक हमारे शरीर के अंदर चेतना रहती है, उसी चीज़ को हम क्या बोलते हैं, चेतानुवृत्ति कहते हैं। उसके बाद में एक और श्लोक आया हुआ है यहाँ पर, उसका मतलब है हिता हितम सुखम दुखम आयुष तस्य हिताहितम मानस तस्य यत्रोक्तम स आयुर्वेद से उच्यते।
तो फ्रेंड्स, इस श्लोक का मतलब क्या है कि जिस शास्त्र में या ग्रंथ में हितायु, अहितायु, सुखायु, दुखायु, इन चारों आयु का वर्णन हो, उसे ही आयुर्वेद शास्त्र कहते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं हितायु का मतलब क्या होता है। तो हितायु का जो मतलब है वो है जो मनुष्य सत्यवादी हो, जो सत्य की राह पर चलता हो, धर्म हो, जो हमेशा धर्म की राह पर चलता हो, जो हमेशा धर्म करे, कर्म करे, अच्छे काम करे, दानी हो, शांति प्रिय हो, हेल्पिंग नेचर करने वाला हो, जो सबके भले की सोचे, ये सारी चीज़ें जो हित के काम करता है, ये सारी चीज़ें किस में आएंगी, हितायु के अंदर आएगी। फिर अहितायु के अंदर कौन सी चीज़ें आएंगी जो हितायु के अपोजिट होगी। तो यहाँ पर लिखा भी हुआ है हितायु के विपरीत लोगों की आयु अहितायु कही जाएगी। अहितायु का मतलब क्या होता है, सेल्फिश नेचर वाले लोग, जो लोग सिर्फ और सिर्फ खुद के बारे में सोचते हो, उसी चीज़ को क्या बोलेंगे हम, अहितायु बोलेंगे। फिर सुखायु का मतलब क्या होता है, गुड हेल्थ और मेंटली फिट। यहाँ पे फ्रेंड्स दोनों चीज़ें फिट रहनी चाहिए, गुड हेल्थ भी, फिजिकली भी और मेंटली भी, दोनों तरीके से। तो यहाँ पे नीचे लिखा भी हुआ है कि जो व्यक्ति शारीरिक एवं मानसिक रोगों से मुक्त होता है और युवा हो, बलशाली हो, धन संपत्ति से युक्त हो, ज्ञान विज्ञान से संपन्न हो, ये सारी चीज़ें जिसमें होगी वो सुखायु कहलाई जाएगा। तो यहाँ पर जो मेंटली फिट है वो हिंदी के अंदर या आयुर्वेद के अंदर उसे मन स्वास्थ्य कहा गया है, और दुखायु में जो मेंटली अनफिट है उसको मन विषमता कहा गया है। तो दुखायु में
जो डेफिनेशन है, जो दुखायु का मतलब है वो है इल हेल्थ या मेंटली अनफिट। तो सुखायु के विपरीत लोगों की ही आयु दुखायु कही जाएगी। सीधी सी बात फ्रेंड, वही चीज़ है। तो दुखायु और सुखायु में आपको यही चीज़ याद रखनी है, जो मेंटली और फिजिकली दोनों तरीके से फिट होगा वो सुखायु, और जो अनफिट होगा वो होगा दुखायु। और हितायु और अहितायु में भी आपको यही याद रखना है, जो हमेशा सत्य की राह पर चले, जो धर्म करे, दानी हो, शांति प्रिय हो, हेल्पिंग नेचर वाला हो, वो हितायु, और इसके विपरीत वाला अहितायु, और जो सेल्फिश नेचर वाला हो वही अहितायु के अंदर आएगा।
तो ये तो बात कर ली हमने फोर टाइप्स की आयु के बारे में। फिर उसके बाद में बात करते हैं हम दोस्तों लक्षण ऑफ आयुर्वेद। पहले तो हमने पढ़ा था लक्षण ऑफ आयु, अब हम पढ़ रहे हैं लक्षण ऑफ आयुर्वेद। तो इसके अंदर वापस से यही श्लोक लिख कर आना है, हिता हितम सुखम दुखम आयुस्तस्य हिता हितम मानस्तस्य यत्रोक्तम स आयुर्वेद से उच्यते। लक्षण ऑफ आयु के अंदर तो हमने दो श्लोक लिखे थे, एक यही वाला और एक शरीर इंद्रिय सत्व आत्मा वाला। फिर इसके अंदर जो दूसरा श्लोक लिखना है वो लिखना है आयुष्वेद आयुर्वेद। इसका मतलब क्या है, आयुर्वेद पद की निरुक्ति पढ़ रहे हैं अब हम यहाँ पर। तो इसका जो मतलब है, इस श्लोक का मतलब आयुष्वेद आयुर्वेद, तो इस श्लोक का जो मतलब है कि जिस शास्त्र में जीवन संबंधी बातें कही गई हो वही शास्त्र आयुर्वेद है। जीवन का ज्ञान कराने वाला शास्त्र को ही हम आयुर्वेद कहते हैं। और इंग्लिश के अंदर इसको बोलते हैं the science which imparts the knowledge of life is known as Ayurveda. फिर उसके बाद में जो आयुर्वेद की निरुक्ति है वो हम देखते हैं। जो आयुर्वेद शब्द है वो दो शब्दों से मिलकर बना है, आयु प्लस वेद। आयु का मतलब होता है लाइफ, वेद का मतलब होता है ऑथेंटिक रियल नॉलेज, या लाइफ साइंस भी कह लो आयुर्वेद को डायरेक्ट। फिर उसके बाद में जो एम है आयुर्वेद का या पर्पज़ है आयुर्वेद का वो क्या है। एम का मतलब तो हिंदी में हम बोल सकते हैं उद्देश्य, और पर्पज़ का मतलब हम बोल सकते हैं प्रयोजन आयुर्वेद का। तो यहाँ पर जो एम है आयुर्वेद का वो दो है, एक तो स्वस्थ व्यक्ति को स्वस्थ बनाए रखना और जो व्यक्ति रोगों से, रोगों में उलझा, रोगों से जकड़ा हुआ है उसको स्वस्थ बनाना। ये दो चीज़ है, दो एम है। तो जो पहला एम है उसका श्लोक है स्वस्थस्य स्वास्थ्य, स्वस्थस्य स्वास्थ्यस्य रक्षणम आतुरस्य विकार प्रशमन च। तो यहाँ पर लिखा भी हुआ है टू प्रिजर्व द हेल्थ या हेल्थी पर्सन को हेल्थी बनाए रखना। फिर आतुरस्य विकार प्रशमन च का मतलब टू ट्रीट द डिसीज या डिसीज पर्सन को हेल्थी करना। फिर उसके बाद में इसके अंदर ही एक और श्लोक हमें लिख कर आना है, आयु काम्यमानेन धर्मार्थ सुख साधनम आयुर्वेद उपदेशेषु विधेय परमादरा। इसका मतलब है कि जो आयु के जो साधन है वो तीन है, धर्म अर्थ सुख। आपको ये चीज़ याद रखनी है कि यहाँ पे धर्म अर्थ काम मोक्ष, यहाँ पर जो काम और मोक्ष है वो यहाँ पर नहीं आएगा। जो आयु के साधन है वो है धर्म अर्थ सुख। फिर इसके बाद में आपको ये चीज़ याद रखनी है कि इन तीनों चीज़ों की जिस भी पुरुष को या जिस भी मनुष्य को चाह होगी उसे आयुर्वेद के उपदेश फॉलो करने पड़ेंगे या उन्हें आदर करना पड़ेगा उन उद्देश्यों का। यहाँ पर आपको एक सीधी सी एक चीज़ याद रखनी है, वो ये रखनी है आपको, यहाँ पर धर्म अर्थ सुख आया है, यहाँ पर धर्म अर्थ काम मोक्ष नहीं आया है दोस्तों, वो चीज़ अलग है। वो चार चीज़ें हैं जो मनुष्य पाने की चाह रखता है।
तो यहाँ पर धर्म, अर्थ, सुख, ये तीन चीज़ आपको याद रखनी है। आयु काम्य मानेन, आयु की कामना करने वाला, धर्म, अर्थ, सुख साधनम, ये सारे आयु के साधन हैं। और आयुर्वेद उपदेशों को फॉलो करेगा जिसको आयु की चाह होगी वो। फिर हेल्थ की डेफिनेशन पढ़ने से पहले हम एक बार वापस से रिवीजन कर लेते हैं अब तक हमने क्या-क्या पढ़ा है। तो सबसे पहले हमने आयु के लक्षण पढ़े हैं। तो आयु के लक्षण के अंदर सबसे पहले आपको ये याद आना चाहिए कि आयु का मतलब क्या है। आयु का मतलब लोग वैसे लगाते हैं, एज से लगाते हैं, लेकिन वास्तविक में आयु का मतलब जीवन है। और महर्षि चरक ने, चरक है, उन्होंने आयु के संबंध में कौन सा श्लोक दिया है वो आपको याद आना चाहिए। शरीर इंद्रिय सत्व आत्मा संयोगधारी जीवितम नित्य अनुबंध से प्रयाय आयु से उच्यते। ये श्लोक जैसे ही आपको याद आ जाए तो इसका सारे चीज़ें बतानी है इस श्लोक के बारे में, जैसे कि आयु किन किन चीज़ों से मिलकर बना है, शरीर, इंद्रिय, सत्व, आत्मा, इनके सहयोग से ही आयु मिलकर बना है। अगर इनका सहयोग नहीं रहेगा तो हम उसे आयु नहीं कहेंगे। फिर उसके बाद में जो आयु के सिनोनिम्स हैं वो धारी, जीवित, नित्यक, अनुबंध और चेतानुवृत्ति है। फिर इनका मतलब बताना है आपको। फिर शरीर किन किन चीज़ों से मिलकर बना है, इंद्रिय क्या है, ज्ञान इंद्रिय क्या है, कर्म इंद्रिय क्या है, स्व सत्व क्या है, माइंड क्या है, त्रिगुण कौन कौन से हैं, किन चीज़ों से मन मिलकर बना है, फिर आत्मा क्या है। उसके बाद में जो सिनोनिम्स है धारी, जीवितम, नित्यक, अनुबंध, चेतानुवृत्ति, इन सारी चीज़ों को एक्सप्लेन करने के बाद में आपको सेकंड श्लोक के ऊपर आना है। हिताहितम सुखम दुखम आयुस्तस्य हिताहितम मानस्तस्य यत्रोक्तम स आयुर्वेद स उच्यते। फिर इसके बाद में आपको फोर टाइप्स की आयु बतानी है इसके अंदर, हितायु, अहितायु, सुखायु, दुखायु। अगर आपको हितायु और सुखायु याद होगी तो आपको ऑब्वियसली हंड्रेड परसेंट अहितायु और दुखायु याद करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि उसका अपोजिट ही है। फिर ये तो बात कर ली हमने लक्षण ऑफ आयु की। उसके बाद में हम बात करते हैं लक्षण ऑफ आयुर्वेद की। तो आयुर्वेद का लक्षण क्या है, उसके अंदर भी यही श्लोक आएगा, हिता हितम सुखम दुखम वाला। उसके बाद में आपको एक और श्लोक याद रखना है यहाँ पर, आयुर्वेद पद की निरुक्ति के अंदर आएगा ये वाला श्लोक, आयुष वेद आयुर्वेद। इसका मतलब क्या है, जिस शास्त्र में जीवन संबंधी बातें कही गई हो वही आयुर्वेद है। फिर जो आयुष आयुर्वेद शब्द है वो दो शब्दों से मिलकर बना है, आयु प्लस वेद। वो क्या क्या है, लाइफ साइंस है आयुर्वेद को कहा गया है यहाँ पर। फिर उसके बाद में जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है एम ऑफ आयुर्वेद, मीन्स उद्देश्य या पर्पज ऑफ आयुर्वेद कह लो या प्रयोजन कह लो। इसके बाद में जो प्रयोजन है ये सारी चीज़ों के अंदर दो श्लोक आपको याद रखने हैं। एक तो स्वस्थस्य स्वास्थ्यस्य रक्षणम आतुरस्य विकार प्रशमन च, हेल्थी पर्सन को हेल्थी बनाए रखना और डिसीज पर्सन को हेल्थी करना। उस उसके बाद में जो सेकंड श्लोक आपको याद रखना है वो आपको ये याद रखना है कि यहाँ पर आयु काम्य मानेन धर्मात् सुख साधनम आयुर्वेद उपदेशेषु विदे परमादरा। इसका मतलब क्या है? धर्म अर्थ सुख। आपको यहाँ पे धर्म अर्थ काम मोक्ष वो याद नहीं रखना है, आपको यहाँ पे धर्म अर्थ सुख याद रखना है। यही आयु के साधन है और इस आयु की जिसको चाह होगी वो आयुर्वेद के उपदेशों को फॉलो करेगा। तो यहाँ तक तो फ्रेंड्स आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई होगी। एक बार मैंने वापस से इन चीज़ों का रिवीजन करवा दिया है। तो गाइज अब हम नेक्स्ट क्लास के अंदर डेफिनेशन ऑफ हेल्थ पढ़ेंगे। डेफिनेशन ऑफ हेल्थ क्या है।
और फ्रेंड्स अगर इस वीडियो से रिलेटेड आपको कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल Being Doctor को सब्सक्राइब करें। इसी तरह की वीडियोज़ मैं आपके लिए लाते रहता हूँ फ्रेंड्स। थैंक यू दोस्तों हमारा वीडियो देखने के लिए।